नमस्कार, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है। आज यानि शुक्रवार को हम एक बार फिर हाजर हैं, अलग-अलग राशियों का हाल लेकर। आज कैसे रहेगी ग्रहों की चाल और किस बात का रखना होगा आपको खयाल। कैसे रहेंगे आपके रिष्टे और कौन सा रंग करेगा कमाल, ये सब जानेंगे आज के शो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का राशिफल। सबसे पहले चलते हैं मेश राशी की तरफ। मेश राशी वाले आज सभी का सम्मान करेंगे और आवश्यक कारियों में ध्हर्य बनाए रखेंगे। आज आपको अपनों का साथ और समर्थन मिलेगा। इस राशी वाले लोग आज सभी नीती नीयमोंका पालन करेंगे। शुप फल पाने के लिए आज आप देवी मा दुर्गा की पूजा करें। तीन, छेह और नौ अंकाप के लिए लखी रहेंगे। लाल रंग आपके लिए शुप हो सकता है। अब व्रिश राशी की बात करते हैं। आज व्रिश राशी वालों के उद्योग व्यापार में बड़ोतरी होगी। आज आपके व्यक्तिगत संबंधों में मस्बूती आएगी और आपके नेत्रित्वक्षमता में भी वृद्धी होगी। इस राशी वाले लोग आज अपनी सारी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे। शुप फल पाने के लिए आज आप देवी दुर्गा को श्रिंगार की वस्तुए चड़ाएं। चार और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। नीला रंग आपके लिए लखी होगा। ब्रिश के बाद बारी है मिथुन राशी की। मिथुन राशी वाले आज समाज सेवा से जुड़े विश्रियों में रुची लेंगे और बजट पर नियंत्रन बनाए रखेंगे। इस राशी वाले लोगों के लिए सला है कि आप उधार के लेंदिन से बचें। आज आपका मनोबल भी उचा रहेगा। चार, पांच और छे अंकाप के लिए लखी रहेंगे। आस्मानी रंग आपके लिए शुप हो सकता है। मिथुन के बाद करकराशी की चर्चा करेंगे। करकराशी वाले आज परीक्षा और प्रतिसपरधा में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आज आप रचनात्मक कारियों से जुडेंगे और आधुनिक विशेयों में भी आपकी रुची बढ़ेगी। इस राशी वाले लोग आज दोस्तों के साथ यादगार पल बिताएंगे। आज आपके कारोबार में भी बड़ोतरी हो सकती है। दो, चार और छे नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। गुलाबी रंग आपके लिए लखी होगा। अब नंबर है सिंग राशी का। सिंग राशी वालों को आज परिवार वालों का साथ मिलेगा। आज आप व्यक्तिगत विश्यों पर फोकस बढ़ाएंगे और आपके संसाधनों में भी वृद्धी होगी। इस राशी वाले लोग आज दोस्तों से भी मेल जोल बढ़ाएंगे। आज आपको नई उपलब्धिया मिल सकती हैं। एक और चार अंखाप के लिए लखी रहेंगे। लाल रंग आपके लिए शुप हो सकता है। अब कन्या राशी की चर्चा करेंगे। कन्या राशी वालों के संपर्क का दाइरा बड़ा होगा। आज आपके प्रेंट संबंधों में मस्बूती आएगी और आपके सारे संकोज भी दूर होंगे। इस राशी वाले लोग आज कम दूरी की यात्रा कर सकते हैं। आज आपका व्यक्तित्व भी आकर्शक बना रहेगा। चार, पांच और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। ब्लू कलर आपके लिए लखी होगा। अब तुला राशी की बात करते हैं। आज तुला राशी वालों के घर परिवार में खुशाली आएगी और आप अपनी वानी और व्यवहार से सब का दिल जीतेंगे। इस राशी वाले लोग आज करीबियों से मेल जोल बढ़ाएंगे। आज आपके घर में मेहमान आ सकते हैं। चार और छे अंकाप के लिए लखी रहेंगे। आसमानी रंग आपके लिए शुब हो सकता है। अब बारी है व्रिष्चिक राशी की। आज व्रिष्चिक राशी वालों की समरण शक्ती को बल मिलेगा। आज आप संसकारों पर जोर बनाए रखेंगे और आपका जीवन स्तर भी उचा रहेगा। इस राशी वाले लोग आज पारवारिक मिश्यों में रुची बढ़ाएंगे। आज आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत होगा। तीन, छे और नौ नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। लाल रंग आपके लिए लखी होगा। अब चलते हैं धनू राशी की तरफ। धनू राशी वाले आज रिष्टों को बहतर बनाए रखने की कोशिश करेंगे। आज आपको करीबियों का साथ और समर्थन मिलेगा और आप बजट पर नियंत्रन बढ़ाएंगे। इस राशी वाले लोग आज सूच बूच से आगे बढ़ेंगे। आपके लिए सलाह है कि आप अफवाहों पर ध्यान न दें। तीन, छे और नौ अनकाप के लिए लखी रहेंगे। मरून कलर आपके लिए शुप हो सकता है। धनू के बाद बढ़ते हैं मकर राशी की तरव। मकर राशी वालों की आए में आज बढ़ोतरी हो सकती है। आज आप उधार के लेंदें से बचेंगे और आपको दोस्तों का साथ भी मिलेगा। इस राशी वाले लोगों को आज व्यापार में लाब मिलेगा। चार, छे और आठ नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। लाल चंगन जैसा रंग आपके लिए लखी होगा। अब बारी है कुम राशी की। कुम राशी वालों के मान सम्मान में वृद्धी होगी। आज आपकी संकल्प शक्ती को बल मिलेगा और आप अपने लक्षय पर फोकस बनाए रखेंगे। इस राशी वाले लोग आज वानजीक विशियों में रुची लेंगे। आज आपका व्यक्तित्व भी आकर्शक बना रहेगा। चार, छे और आथ हंकाप के लिए लखी रहेंगे। नीला रंग आपके लिए शुप हो सकता है। आखिर में मीन राशी की चर्चा करेंगे। मीन राशी वाले आज भागिशाली बने रहेंगे। आज आप अपने लक्षे पर फोकस बनाए रखेंगे और आपके कारोबार में भी बड़ोतरी होगी। आज इस राशी वाले लोगों की आस्था और अध्यात्म को भी बल मिलेगा। आज आप धार में कायोजनों में रुची लेंगे। तीन, चार और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। ओरंज कलर आपके लिए लखी होगा। आज के एपिसोड में सिर्फ इतना ही, हम आप से फिर मिलेंगे और अलग-अलग राशीयों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तब तक आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुप हो।